सो है गाइस, स्वागत आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज के इस वीडियो में बात करेंगे IRCON इंटरनेशनल को लेकर। IRCON इंटरनेशनल रेलवे सेक्टर की कंपनी और स्टॉक में आज जबरदस्त रैली बनते हुए नजर आई है। आईआरएफसी के अंदर आप लोग देखोगे IRCON इंटरनेशनल दोनों स्टॉक्स ने जमकर तेजी दिखाई है। और ये शेयर तो आपको पता होगा अभी एक सौ पिचहत्तर सॉरी एक सौ बहत्तर के आसपास था, तब इसका OFS आया। OFS की वजह से स्टॉक जो है अभी एक सौ सत्तावन रुपये तक नीचे में आया था। फिर वहाँ से आप लोग देखोगे स्टॉक में कितनी शानदार रिकवरी बनी है। और मैंने आपको बोला था कि अगर ये स्टॉक साठ रुपये के नीचे में आए, वैसे तो ये भी बोला था कि स्टॉक जो एक सौ चौवन के आसपास आ जाएगा, लेकिन स्टॉक में उसके बाद जो है अभी सेकंड डे कोई गिरावट नहीं हुई थी। तब मैंने आपको बोला अगर 160 के नीचे में स्टॉक आपको मिल रहा है या फिर 160 के नीचे में आए तो वहाँ पर जो है अभी एंट्री का सबसे बेस्ट मौका होगा। और कल के दिन भी आपने देखा एक सौ उनसठ रुपये के आसपास स्टॉक नीचे में गया था, ठीक है, और वहाँ पर भी एक मौका था। तो यहाँ से आप लोग देखो स्टॉक ने कितनी शानदार तेज़ी दिखाई है, ठीक है। और इन सबको जो ना अभी आगे भी जैसे इंडियन रेलवे फाइनेंस के अंदर है, IRCON इंटरनेशनल है, इन शेयरों में और भी जमकर रैली बनने वाली है। तो हमारे जो टारगेट थे ऊपर में एक सौ पिचहत्तर रुपये के आसपास के थे, तो स्टॉक आप लोग देखो एक सौ सत्तर रुपये के आसपास तो आज के दिन आ ही चुका है। और मार्केट में जो रैली बनी वो यूएसए में एक बड़ी अनाउंसमेंट की वजह से। तो यूएसए में क्या अनाउंसमेंट हुआ, फेड की तरफ से अनाउंसमेंट की गई है कि वो 2024 के दौरान जो अपनी ब्याज दरें हैं उन्हें तीन बार घटाएंगे। जी हाँ, एक या दो बार नहीं, तीन बार घटाएंगे। और उम्मीद नहीं थी कि एक बार भी घटेगी। तो ऐसी अनाउंसमेंट अगर होगी तो जाहिर सी बात है रैली बनेगी। जैसे अभी आपने देखा होगा बीजेपी गवर्नमेंट है तीन स्टेट में, तो मार्केट जो है अभी ऑल टाइम हाई पर आ गया। आज भी आप लोग देखोगे यूएसए में मार्केट खतरनाक तेजी में है, तो आज यहाँ पर भी एक खतरनाक तेजी दिखा दी है मार्केट ने। तो यहाँ से इन सबको देखते हुए हमें जो है अभी सीधे संकेत मिलते हैं कि मार्केट अभी और ऊंचा जाना है, ठीक है। तो मार्केट में अभी और रैली बननी है। लॉन्ग टर्म वाले जो मार्केट में पैसा लगा रहे हैं ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मार्केट यहाँ से 2024 के इलेक्शन तक तीन इवेंट्स मैंने आपको कल की वीडियो में बताए थे ना, जो रेलवे सेक्टर के तीन स्टॉक्स के ऊपर वीडियो बनाई थी, RVNL, IRFC, IRCON, तीनों के अंदर मैंने आपको तीन इवेंट बताए थे। तो तीन इवेंट आने वाले टाइम में कौन कौन से हैं, एक तो आप लोग देखोगे भी सबसे पहले क्वार्टर थ्री के जो नंबर वो आने वाले हैं, ठीक है, क्वार्टर थ्री के। उसके बाद सेकंड इवेंट क्या है, बजट आएगा। बजट के बाद क्या है, इलेक्शन है। तो तीन इवेंट्स आएंगे और तीनों इवेंट्स में आप लोग देखोगे मार्केट में जो है अभी धमाकेदार तेजी के माहौल बनने हैं, ठीक है। तो अभी के टाइम मौका है इन स्टॉक्स के अंदर पैसा लगाने का, और ये स्टॉक्स आपको जो है अभी बहुत अच्छे रिटर्न्स दे सकते हैं। जैसे कि IRCON इंटरनेशनल, काफ़ी टाइम से बोल रहा हूँ, मौका है, गिरावट में मिल रहा है, ऐसे मौके बार बार नहीं आते। हुडको है, हुडको के अंदर भी आपने देखा होगा अभी काफ़ी टाइम तक स्टॉक जो है डटा रहा OFS के बाद, ये सत्तर के आसपास आया था ना, और आज आप लोग देखोगे एक सौ उन्नीस के लेवल टच के बैठा है भाई। तो इतनी ज़बरदस्त रैली बनना, हुडको को भी एक ही बात बोली, होल्ड करना है तो होल्ड कीजिए, ठीक है। और ये स्टॉक फिर से डेफिनेटली आप लोग देखो सौ प्लस निकलेगा। तो आज आप लोग देखोगे कल ही के दिन वैसे तो थ्री डिजिट के जो आंकड़े वो टच कर लिए थे, और आज तो भी देखो ऑल टाइम हाई पर बैठा हुआ है, तो इन शेयरों में और भी रैली बनने के संकेत है। चलिए एक बार इसके चार्ट देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखो IRCON इंटरनेशनल एक खतरनाक तेजी पर हमें दिखाई दे रहा है और ये तेजी और भी बढ़ेगी भाई। अभी तो क्या है, अभी शुरुआत है, ठीक है। और आज ही अगर ये स्टॉक एक सौ इकहत्तर नब्बे को ब्रेक करके सस्टेन करता है तो आप लोग देखोगे इसके जो ऊपर में टारगेट रहेंगे फिर मे भी एक सौ उनासी, एक सौ अस्सी रुपये तक के जो मूव है वो स्टॉक में बनने चाहिए। तो उम्मीद है कि एक सौ इकहत्तर रुपये नब्बे पैसे को ब्रेक करके सस्टेन करें, ठीक है। और यहाँ से तेज़ी के माहौल तो भी देखो स्टॉक में बने हुए हैं। जिस प्रकार से बाइंग आ रही है, बड़े प्लेयर स्टॉक को खरीद रहे हैं, हैवी वॉल्यूम्स आ रही है, बायर्स लगातार जो है इंक्रीज हो रहे हैं, तो इन सबको देखते हुए यहाँ पर स्टॉक में एक गजब की रैली बनना लाजमी है। आज ब्रेकआउट स्टॉक में होते हुए नजर आए और जो ब्रेकआउट लेवल था लगभग आप लोग देखो एक सौ पैंसठ रुपये साठ पैसे के आसपास स्टॉक ने ब्रेक किया, ब्रेक के बाद सस्टेन किया हुआ है। तो अभी के टाइम अगर आपकी होल्डिंग या फिर एंट्री लेने के बारे में सोच रहे हो तो एक सौ पैंसठ रुपये का नीचे में सपोर्ट है, सेकंड सपोर्ट एक सौ चौंसठ का और थर्ड भी एक सौ चौंसठ के आसपास का, ये सपोर्ट इसके बने हुए हैं। और जो स्ट्रॉन्गली सपोर्ट है वो क्या एक सौ चौवन और एक सौ पचासी मैंने आपको बता रखे हैं, तो ये इसके सपोर्ट है। और उम्मीद है कि ये स्टॉक आप लोग देखो एक सौ सत्तर पच्चीस के भाव में आ चुका है, एक सौ बहत्तर रुपये के आसपास के जो लेवल है वो ब्रेक करेगा। एक आ, फिर जो स्टॉक आपको एक ऑल टाइम हाई की तरफ अपने कदम बढ़ाते हुए नजर आएगा। बीस परसेंट की लिमिट है, ध्यान रखना। तो आने वाले टाइम में तीन इवेंट्स पूरे मार्केट के अंदर जो ना अभी कहर मचाएंगे। And thank you for watching the video.